वेल्कम बैक दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे वशीकरण के इस चैनल में आज मैं आपके लेकर आई हूँ एक पावरफुल तांत्रिक वशीकरण क्रिया जिससे आप किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं जी हां दोस्तों तो हमारे इस वीडियो को ध्यान स से देखिए समस्या चाहे कैसी भी हो आपको मिलेगा तुरंत समाधान पती-पत्नी में अनबन प्रेमी प्रेमिका का आपस से रूट जाना प्रेम विवाह में अरचन सौतन से चुटकारा दुश्मन का खात्मा तलाक रोकना चाहते हैं या करवाना चाहते हैं दो लोगों को अलग करना चाहते हैं चाहे वो बिजनस में हूँ या फिर वो घर पर हूँ बस आपको करना है एक फोन और आपका समाधान मिलेगा आपको जी हां All problems are solved by Aghori Babaji. Any problem in your life he can solve all your problems within 10 minutes. He can get result. He is a specialized Aghori Babaji. So he can solve husband wife problems, love marriage problem, green card problem, visa problem. All your problems in your family or outside your family he can give you a solution in just 10 minutes. So call करें Aghori Babaji को और पाएं सभी समस्याओं का समाधान. दोस्तों आज मैं आपको Aghori Babaji की तरप से ही एक ऐसा विडियो बताने जा रही हूँ जिसमें आप चॉकलेट से कर सकते हैं किसी का भी वशी करन. जी हाँ चॉकलेट खिलाकर आप किसी को भी अपने वश में कर पाएंगे. चाहे वो कोई भी हो, कोई महिला हो, कोई पुरुष हो, कोई लड़की हो या फिर आपके घर का कोई सदस्य हो. अगर आपके माबाप आपकी बात नहीं सुन रहे हैं, आपकी बात नहीं मान रहे हैं, तो आप अपने माबाप को भी अपने वश में कर पाएंगे. जी हाँ, कुंडली दोश हो, या फिर पती-पत्नी का अनबन हो, प्रेम संबंधित सवस्या हो, दुश्मन से चुटकारा पाना चाहते हैं, या फिर सौतन से, प्रेम विवाह करना चाहते हैं अगर, तो उसके लिए भी आप हमें कॉल कर सकते हैं. हर मुश्कल से मुश्कल समस्या का पक्का समाधान आपको मिलेगा हमारे नमबर पर, तो दोस्तों हमारे नमबर पर कॉल लगाईए और समस्या का समाधान पाईए. चॉकलेट से वशी करण कैसे किया जाता है ये जानने के लिए हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा ही तरीका जिससे आप किसी को भी चॉकलेट खिलाके अपने वश में कर सकते हैं दोस्तों बहुती आसान क्रिया है इसे आप मंगलवार के दिन कीजिए हफते में मंगलवार का दिन ऐसा माना जाता है कि इस दिन अगर तांत्रिक क्रियाएं की जाए तो वो आपको जादा फल देती है अगर आपके पास मंगलवार का समय ना हो तो आप इसे शनिवार के दिन कर सकते हैं जी हां तो सबसे पहले रात को दस बजे से लेकर दो बजे के बीच में आपको ये क्रिया करनी है और उससे पहले आपको नहा धोकर स्वच्छ कपड़े पहन लेने हैं और पूरब दिशा की तरफ मुख करकर बैठ जाना है अपने सामने आपको एक दिया जला लेना है सरसों के दिया आपको जलाना है और उसके बाद आपको बैठना है और अपने हाथ में को एक चॉकलेट लेनी है चॉकलेट आप कोई भी ले सकते हैं जो भी उस व्यक्ति को पसंद हो अगर आप वो चॉकलेट ले लेते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है या फिर आप इधे हाथ में रखना है आपको और उल्टे हाथ से उसको ऐसे ढग देना है और उसके बाद आपको मंतर का उचारण करना है दोस्तों आपको मंतर का उचारण 521 बार करना है और इस मंतर का उचारण करने के बाद आपको चॉकलेट के उपर फूकना है यानि कि जब भी आप मं जो 21 बार बच जाएगा तो आपको 21 बार में हर बार इस चौकलेट को पहलू ना आहे जले高el धानी और14 2000 को एक कंधाध सीब स्लूपर उद्धी टाच्वक में र encant अधिम्द्रिट कोसी था या तो अगर आपने की मंगलवार की शनिवार को या फिर अगर आप मंगलवार या शनिवार मैं से किसी भी रात को अगर इसे करते हैं, तो आपको या बुधवार को या फिर रविवार के दिन इस चॉकलेट को उस व्यक्ति को खिला देना है. इस तरह से वो व्यक्ति आपके वश में होगा और आपकी जो समस्या है, आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो आसानी से हल हो जाएगी दोस्तों ये मंतर क्या है इसे जानने के लिए आपको हमारे नंबर पर कॉल करना होगा हमने ये मंतर अपने वीडियो में नहीं दिया है जिन लोगों को सच में इस मंतर की जरूरत है सिर्फ उन्हीं लोगों को ये मं मंतर मिलेगा तो आप हमारे नंबर पर कॉल लगाई और इस मंतर की जानकारी ले लिजिए धन्यवाद दोस्तों